धान का टाइम चल रहा है और धान में अभी के जो समय है, अभी के समय में एक बहुत ही खतरनाक बीमारी लगती है जिसको हम लोग बोलते हैं sheath blight. Sheath blight एक फंगस जनित बीमारी होती है जो धान के प्रमुख रोग में से एक होता है। इससे लगभग हमारी 10 से लेकर 20 परसेंट तक उत्पादन में कमी आ सकती है। तो फिर सबसे पहले देखते हैं कि जो sheath blight है ये कैसा दिखता है हमारी फसल में और हम लोग इसको कैसे पहचान करें। लगभग बहुत से किसान भाई हैं जो इसको ईजिली पहचान लेते हैं, लेकिन बहुत से जो हमारे नए किसान भाई हैं उनको थोड़ी परेशानी होती है। तो इसीलिए हम लोग देखते हैं कि इसको हम लोग कैसे पहचानें। शीत ब्लास्ट की शुरुआत जो होती है वो ज़मीन से थोड़ी ऊपर में होती है। कहने का मतलब जो उसका जड़ क्षेत्र, उसका तने में सबसे पहले इसकी शुरुआत होती है। छोटे छोटे घाव बनेंगे, धब्बे बनेंगे, भूरे भूरे रंग के धब्बे बनेंगे और ये धीरे धीरे फैलते फैलते ऊपर तक जाते हैं। अगर बालियां निकल जाती हैं तो ये बालियों तक भी प्रभावित करते हैं। ये फफूंद जनित बीमारी होती है और ये फफूंद के कारण फैलता है। ये तो हो गए उसके सामान्य लक्षण जो कि आप खेत में देख के पहचान लेंगे। जो लक्षण है सबसे पहले लगभग हमको रोपाई के 45 दिन बाद दिखना शुरू हो जाते हैं। और ये वाले बीमारी को सबसे ज़्यादा फैलने का मुख्य जो इसके लिए वातावरण की अगर हम बात करें तो लगभग 24 से लेके 28 डिग्री तक का जो तापमान रहती है या फिर 28 से 30 तक का जो तापमान रहती है, और इसके साथ साथ लगभग जो आर्द्रता रहती है इन्वायरमेंट में वो 80 से लेकर 100 परसेंट तक जो नमी होती है, ये रोग को फैलाने के लिए अनुकूल होता है। जैसे कि अभी बरसात का टाइम चल रहा है तो ये बिल्कुल अनुकूल है ये वाली बीमारी फैलने के लिए। तो ये सब चीज़ को हमको देखना रहता है। इसके बाद हम लोग बात करते हैं कि इसको हम लोग कैसे कंट्रोल करें। शीत ब्लास्ट को कंट्रोल करने के लिए हमको फंगीसाइड का उपयोग करना रहता है। फंगीसाइड दो टाइप से आते हैं, जैसे मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था, कॉन्टैक्ट और सिस्टमिक। तो शीत ब्लास्ट में एक चीज़ हमको देखना रहता है कि जो शीत ब्लास्ट जहाँ पर होता है, जैसे कि तने पे हुआ है, तो जो जो जालम वाला भाग रहता है वो जालम को पूरी तरीके से वो नष्ट कर देता है। जालम कहने का मतलब ऐसे नस जो ज़मीन से पोषक तत्व और पानी को खींच के ऊपर तक पहुंचाते हैं, तो उसी को ये नष्ट कर देता है, जिससे कि हमारे पौधे धीरे धीरे सड़ना शुरू हो जाता है। तो अगर हम लोग इसमें सिस्टमिक फंगीसाइड देते हैं तो वो जालम और फ्लोएम के माध्यम से पूरे पौधे में फैलता है, लेकिन जो हमारी जालम वाले जो नस हैं वो तो ख़राब हुए हुए रहता है फफूंद की वजह से। तो इसके लिए हमको उसमें बेहतरीन तरीके से कंट्रोल करने में थोड़ी सी हमको परेशानी होती है। तो इसके लिए हम लोग जो कॉन्टैक्ट फंगीसाइड होती हैं उसका इस्तेमाल करते हैं तो हमको अच्छा रिजल्ट मिलता है। लेकिन उसके लिए हमको पूरे के पूरे पौधे में अच्छे तरीके से वो फंगीसाइड जो है वो पूरे पौधे में पहुंचना चाहिए। ये तो ना बात होगी उसकी पहचान और उसके लक्षण के बारे में। इसके बाद हम लोग देखते हैं कि इसको कंट्रोल करने के लिए हम लोग ऐसे कौन-कौन से फंगीसाइड का इस्तेमाल कर सकते हैं। शीत ब्लास्ट के लिए जैविक तरीका भी आता है और केमिकल तरीका भी आता है।
जैविक तरीके में मैं आपको बता दूँ, शीत ब्लाइस्ट जैसे कि मैंने आपको बताया था कि रोपाई के 45 दिन से लगना शुरू हो जाता है, तो आपको जैसे ही लक्षण दिखे या फिर रोपाई के जैसे ही 45 दिन होता है उस समय से अगर हम लोग इसका केयर चालू करते हैं तो हम लोग इसको जैविक तरीके से कंट्रोल कर सकते हैं। और अगर आपकी क्रॉप में लग चुका है, अधिक मात्रा में हमले हो चुके हैं, तो उस वक्त हमको इसको जैविक तरीके से कंट्रोल करना थोड़ा मुश्किल ही हो जाता है। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि इसके लिए क्या जैविक तरीका होता है। सबसे पहले तो ये होता है कि हम लोग जो बीज लेते हैं तो बीज को हम जो एक सूडोमोनास फ्लोरेंस नाम से जो एक फंगस आती है उसको लगभग हमको 10 ग्राम पर केजी के हिसाब से बीज को उपचारित करना है। कहने का मतलब 100 लीटर में उसको घोल के कम से कम 30 मिनट के लिए हमको उसमें डुबो के रखना रहता है। इसके बाद रोपाई के 30 दिन बाद लगभग हमको ढाई किलोग्राम पर हेक्टेयर के हिसाब से जो सूडोमोनास फ्लोरेंस आती है उसको हम लोग रेत या फिर गोबर के माध्यम से हमको खेत में एक बार उसको भुरकाव करवा देना रहता है, ब्रॉडकास्ट करवा देना रहता है। इसके बाद जो तीसरे रहती है कि अगर ये फिर भी हमारे फसल में दिख जाते हैं, एक एक भी जैसे दिखना शुरू हो जाता है, आपको नियमित निगरानी करनी होती है। एक एक भी अगर दिख जाता है तो उसमें सूडोमोनास फ्लोरेंस की 0.2 प्रतिशत की घोल बना के हमको कम से कम तीन बार, है ना, दस दस दिन के अंतराल में रोपाई के 45 दिन से हमको चालू कर देना रहता है। कहने का मतलब 45 दिन में एक बार, 55 दिन में एक बार और पैंसठ दिन में एक बार, हर दसवें दिन में इसको तीन बार हमको रिपीट करना रहता है। सूडोमोनास फ्लोरेंस को अच्छे तरीके से पौधे में उसको भिगोना रहता है। ये हो गया जैविक तरीका। इसके बाद इसमें कुछ रासायनिक फंगीसाइड भी आते हैं। रासायनिक फंगीसाइड में एक बेहतरीन आती है टूबोकोनाजोल के साथ एक जो कम्बिनेशन जो आप स्क्रीन में देख रहे हैं, ये वाला कम्बिनेशन से काफ़ी अच्छे तरीके से इसमें कंट्रोल होते हैं। और जो हमारे जो कुछ पुराने दवा, जैसे कि मैं आपको बोलूँ तृतीया युग की अगर हम बात करें तो बहुत पुराने जो दवा आ रही है, एक होता है हेक्साकोनाजोल और दूसरा होता है वेलिडामाइसिन। हेक्साकोनाजोल तो फंगीसाइड होता ही है, वेलिडामाइसिन एक एंटीबायोटिक होता है। आप वेलिडामाइसिन से ही भी इसको कंट्रोल कर सकते हैं, हेक्साकोनाजोल से भी कंट्रोल कर सकते हैं, आप दोनों को भी मिला के स्प्रे कर सकते हैं। ये बहुत ही सस्ता और बहुत ही कारगर और बहुत ही पुराना दवा है, आप इसका यूज़ कर सकते हैं। इसके साथ साथ एक आती है कार्बेंडाजाइम, जिसको आपको एक ग्राम पर लीटर के हिसाब से फसल में देना रहता है। इसके साथ जो दूसरा आती है प्रोपिकोनाजोल, उसको भी आपको एक एम एल पर लीटर के हिसाब से आपको छिड़काव करना रहता है। तो इस तरीके से अगर आप करते हैं तो आपके फसल को है इजीली तरीके से कंट्रोल कर सकते हैं। फंगीसाइड और भी बहुत काफ़ी महंगे महंगे आते हैं, लेकिन sheath blight के लिए मेरे को नहीं लगता कि आपको ज़्यादा महंगे फंगीसाइड का इस्तेमाल करना पड़ता है। ये जो मैंने आपको बताया दो तीन, इसमें से कोई एक को आप सेलेक्ट करके आप अपने फसल में छिड़काव कर सकते हैं। लक्षण दिखते ही अगर आप छिड़काव करते हैं तो आगामी आपके फसल में तो आने वाला है भी नहीं, है ना।
तो इसीलिए लक्षण दिखते ही आप इसमें छिड़काव करिए। निश्चित तरीके से आपके शीत ब्लाइट जो है वो पूरी तरीके से क्लियर हो जाएगा। खेत में पानी के माध्यम से भी फैलता है तो खेत में ज़्यादा पानी भर के न रखें, पानी निकाल दीजिए और फिर से भर के फिर निकालते रहिए, लेकिन ज़्यादा खड़ा पानी उसमें न रखें। अगर आपके पास पानी की समस्या है तो आप उसमें खड़ा भी रख सकते हैं, लेकिन अगर हो सके तो आपको पानी को खेत से निकालते रहना होता है, खेत को हल्का सा आपको सूखा रखना रहता है, उससे कल्ले भी अच्छे फूटते हैं। तो फिलहाल शीत ब्लाइट वाले वीडियो में मैं बस इतना ही। इससे संबंधित कुछ भी आपके सवाल तथा सुझाव होते हैं तो प्लीज़ आप नीचे में कमेंट करिए, वीडियो को शेयर ज़रूर करिएगा, अगर आपने है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।